दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कैल्शियम की महत्वता हमारे लिए क्या है ये जानेंगे और कैल्शियम की कमी से क्या-क्या रोग हमारे शरीर को घेरते हैं वो जानेंगे और साथ ही जानेंगे कि किस आहार से हम अपने शरीर को भरपूर मात्रा में कैल्शियम दे सकते हैं और कैल्शियम की कमी को पूरा कर सकते हैं। दोस्तों, कैल्शियम यानी कि हमारे जीवन का स्रोत। कैल्शियम शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में मौजूद खनिज है। यह शरीर के कुल वजन का एक से दो फीसदी हिस्सा है। हड्डियों और दांतों में प्रचुरता में कैल्शियम पाया जाता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि शरीर के कुल कैल्शियम की 90% मात्रा हड्डियों और दांतों में ही होती है। बाकी 10 फीसदी कैल्शियम खून, शरीर के तरल पदार्थ, नसों, मांसपेशियों की कोशिकाओं और अन्य कोशिकाओं एवं ऊतकों में मौजूद होता है, जो कि इन सभी को अपना कार्य करने में मदद करता है। मनुष्य के शरीर में जीवित रहने के लिए कैल्शियम एक बहुत ही ज़रूरी मिनरल है। इसे सूक्ष्म पोषक तत्व भी कहा जाता है। आहार में कैल्शियम का होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम का सेवन नहीं करता तो उसका शरीर ठीक तरह से काम नहीं कर पाता है। हड्डियों की मजबूती और स्वस्थ संरचना के लिए भी कैल्शियम बहुत ज़रूरी होता है। हर उम्र के व्यक्ति के लिए कैल्शियम बहुत ही ज़रूरी होता है। आइए जानें कि कैल्शियम की कमी से हमारे शरीर पर क्या-क्या दुष्प्रभाव पड़ते हैं और इसके क्या-क्या नुकसान होते हैं। हमारे लिए कैल्शियम बहुत ही ज़रूरी है। कैल्शियम की कमी से हमारी हड्डियां और दांत कमज़ोर हो जाते हैं। हमारे शरीर में पर्याप्त मात्रा में हीमोग्लोबिन तथा उचित मात्रा में पानी लेने के बाद ही हमेशा हमें मसल क्रैम्प, मांसपेशियों में ऐंठन रहता है। इसका कारण भी कैल्शियम की कमी होती है। कैल्शियम की कमी के कारण फ्रैक्चर का खतरा भी बना रहता है। महिलाओं को मासिक धर्म के दौरान तीव्र दर्द कैल्शियम की कमी के कारण होता है। डिप्रेशन, अनिद्रा तथा डिमेंशिया भी कैल्शियम की कमी के कारण ही होते हैं। कैल्शियम हमारी हड्डियां और दांतों को तो मजबूत करता ही है, साथ ही साथ कैल्शियम शरीर की मांसपेशियों के संकुचन के साथ हृदय की धड़कन को भी नियंत्रित करता है। कैल्शियम मांसपेशियों के बाहर पंप हो जाने के बाद मांसपेशियों को आराम देता है। खून को बहने से रोकने में भी सहायक होता है कैल्शियम। सामान्य चोट आदि में खून को बहने से रोकने में कैल्शियम महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। रक्त के जमने रुकने की प्रक्रिया काफ़ी जटिल होती है। इसमें कई रसायन शामिल होते हैं।
यह प्रक्रिया कई चरणों में संपन्न होती है। Calcium इन चरणों का अहम हिस्सा होता है। Calcium कई तरह के एंजाइम्स के निर्माण का सहायक कारक होता है। अगर Calcium ना हो तो शरीर के लिए ज़रूरी एंजाइम्स अपना कार्य सुचारू रूप से नहीं कर पाते हैं। आइए जानें कि आपको रोज़ाना कितने Calcium की ज़रूरत होती है और किस उम्र में आपको कितना Calcium ज़रूरी है प्रतिदिन लेना। छः महीने के बच्चे को 200 मिलीग्राम Calcium प्रतिदिन लेना चाहिए। सात से 12 महीने के बच्चे को 260 मिलीग्राम प्रतिदिन Calcium का सेवन ज़रूरी है। एक से तीन साल के बच्चे को 700 मिलीग्राम प्रतिदिन लेना ही चाहिए। चार से आठ साल तक 1000 मिलीग्राम प्रतिदिन Calcium की आवश्यकता होती है। 9 से 18 साल की उम्र तक 1300 मिलीग्राम Calcium प्रतिदिन आवश्यक है व्यक्ति के लिए। 19 से 50 साल की एज में 1000 मिलीग्राम प्रतिदिन Calcium की आवश्यकता होती है तथा 50 से 70 साल तक की उम्र के लिए 1200 मिलीग्राम प्रतिदिन महिलाओं में तथा 1000 मिलीग्राम प्रतिदिन पुरुष को आवश्यकता होती है Calcium की तथा 70 साल के बाद 1200 मिलीग्राम प्रतिदिन आवश्यकता होती है प्रत्येक मनुष्य को Calcium की। आइए जानते हैं कि Calcium के स्रोत क्या-क्या होते हैं। सोयाबीन, सोयाबीन, सोया मिल्क या टोफू Calcium का बेहतरीन स्रोत माना जाता है। एक कप पकी हुई सोयाबीन में लगभग 175 मिलीग्राम Calcium होता है। सोयाबीन स्वादिष्ट होती है, इसीलिए कई तरह के व्यंजनों में उपयोग की जाती है। फिट रहने के लिए आप अपने आहार में टोफू को शामिल कर सकते हैं। भिंडी, भारत में भिंडी हर प्रांत में आसानी से मिल जाती है। भिंडी के सेवन से Calcium की कमी को पूरा किया जा सकता है। एक कप पकी हुई भिंडी में लगभग 175 मिलीग्राम Calcium मिलता है। भिंडी की सब्जी के स्थान पर उबली हुई भिंडी खाना आपके लिए ज़्यादा लाभकारी साबित होता है। बादाम, बादाम में कई प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसको आप किसी भी रूप में सेवन कर सकते हैं। आपको बता दूं कि दिन में करीब 100 ग्राम बादाम खाने से आपको लगभग दो मिलीग्राम Calcium मिलता है। इसकी पौष्टिकता को बढ़ाने के लिए आप दूध के साथ बादाम ले सकते हैं। संतरा, जी हाँ, संतरे को विटामिन सी का मुख्य स्रोत कहा जाता है, लेकिन लेकिन आप क्या आप जानते हैं कि संतरे से आपकी Calcium की कमी को भी पूरा किया जा सकता है। आधा कप संतरे के जूस में लगभग 50 मिलीग्राम Calcium मिलता है। पालक, एक कप पालक में लगभग 250 मिलीग्राम Calcium होता है। इससे आप आसानी से Calcium की कमी को दूर कर सकते हैं और अपनी दैनिक ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं। ब्रोकली, बाजार में आसानी से मिलने वाली ब्रोकली भी आपको Calcium प्रदान करती है। एक छप्पन ग्राम ब्रोकली के सेवन से लगभग आपको तिरसठ मिलीग्राम Calcium मिलता है। इसके अलावा ब्रोकली के सेवन से आप अपने वजन को नियंत्रित भी कर सकते हैं। दूध व अन्य दुग्ध उत्पादक। दूध और दूध से बने उत्पाद में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होता है। जिन लोगों को दूध पीना पसंद नहीं है, वह दही, पनीर और चीज़ आदि का सेवन करके Calcium को प्राप्त कर सकते हैं। कम वसा वाले दूध और दही में लगभग 100 ग्राम से करीब 125 मिलीग्राम Calcium मिलता है। इसके अलावा कम वसा के 100 ग्राम चीज़ में लगभग 960 मिलीग्राम Calcium की पूर्ति होती है। चिकन तथा अंडे। चिकन और अंडे भी आपको Calcium प्रदान करते हैं। जो लोग रोज़ाना अंडे खाना पसंद करते हैं, उनके लिए Calcium प्राप्त करने का ये बेहतर विकल्प माना जाता है। एक उबले हुए अंडे में लगभग 50 मिलीग्राम Calcium मिलता है, जबकि 100 ग्राम चिकन में लगभग 13 मिलीग्राम Calcium की ज़रूरत पूरी होती है। तो दोस्तों, हमने आज जाना कि Calcium की कमी से क्या-क्या हमें रोग हो सकते हैं और Calcium की पूर्ति हम किस-किस सब्जी से कर सकते हैं। तो दोस्तों, इन सब्जियों तथा इन चीज़ों का भरपूर मात्रा में इस्तेमाल कीजिए तथा अपने Calcium की मात्रा को पूरा रखिए ताकि आपको Calcium की कमी से होने वाला कोई भी रोग ना हो। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।